एक घने से जंगल में बहुत सारे पक्षी रहा करते थे। वे सब मिलजुल कर रहते थे। उसी जंगल में डग्गू कबूतर रहता था। वह बहुत अमीर कबूतर था। जंगल में उसका राज चलता था। उसका जंगल में एक बहुत बड़ा बाग था। तभी वहाँ पर कालू कौवा उससे काम मांगने आता है और कहता है,
अरे डग्गू भाई, सेठ जी, हमें क्या आप काम देंगे? मुझे काम की बहुत ज़रूरत है। मेरी पत्नी मुझे रोज़ तंग करती है, कहती है काम करो जब कुछ मिलेगा तुम्हें खाने को। ठीक है ठीक है, ऐसी बात है तो मेरे आम के बाग की देखरेख तुम करा करो और एक भी सेब कम नहीं होना चाहिए। पानी दोगे पूरे दिन यहाँ रहोगे और शाम को मैं तुम्हें फल दे दिया करूँगा। ठीक है सेठ जी, जैसे आप कहें।
ऐसे कालू कौवा दिन भर वहाँ पे काम करता और आराम से भी रहता, क्योंकि उसे कुछ काम करना ही ना पड़ता था। वह अपने घर जाता है और भूरी कौवी को बताता है कि देखो,
मुझे कितना अच्छा काम, मेरा सेठ इतना अच्छा है कि मैं तुम्हें क्या ही बताऊं। सारा बाग मेरे हवाले कर दिया है उसने।
क्या कह रहे हो जी, क्या ये बात सच है? मैं भी तुम्हारे साथ चलूं, दो पैसे भी आएंगे और मुझे फल भी मिलेंगे बहुत सारे।
तुम रहोगी तो लालची की लालची, मेरे फल लाने में संतुष्ट नहीं हो क्या? चलो।
ऐसे वह अपनी पत्नी को भी कबूतर के पास लेके आता है।
सेठ जी, मेरी पत्नी है भूरी, ये भी काम मांगने आई है। कह रही थी मैं घर पे बोर होती रहती हूँ, मुझे भी काम पे लगवा दो। ठीक है ठीक है, दोनों मिलके काम करोगे तो और ज़्यादा जल्दी होगा।
ऐसे दोनों बाग का काम करते, उसकी देखरेख। शाम को जब सेठ कबूतर देखने आता तो उन्हें थोड़े पैसे और फल देते, वह चुपचाप चले जाते। लेकिन भूरी कौवी का तो पेट संतुष्ट ही ना था, वह लालची जो थी। उसने कहा, सुनो, दिन भर कौन सा हमारा सेठ बाग में आता है, क्यों ना हम थोड़े फल बेचा करें, हमें भी फायदा हो जाएगा।
अरे
ऐसे कालू कौवा उसकी बातों में आ जाता है और वह फल बेचने लगता है। एक दिन सेठ कबूतर जल्दी ही आ जाता है तो देखता है वह तो फलों का व्यापार कर रहा है और बेच रहा है। तुम झूठे कौवे, तुम्हारी ये मजाल, मुझे ना पता था तुम ऐसे हो। चलो छोड़ो यहाँ से, जाओ यहाँ से मेरे बाग को छोड़ के।
सेठ जी प्लीज़ हमें माफ़ कर दो, आइंदा ऐसी गलती कभी नहीं होगी।
लेकिन सेठ कबूतर कहाँ सुनने वाला था, उसे काम से निकाल दिया। दोनों पति पत्नी को लालच का फल मिल जाता है और वह निराश होकर अपने घर लौट आते हैं।